नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। पंजाब में aam aadmi party की bhagwant mann सरकार को लगातार पंजाब के लोगों की नाराजगी और गुस्से का सामना करना पड़ रहा है। लगातार वहां धरने प्रदर्शन का दौर जारी है। जिस तरह से तमाम कर्मचारियों को फिर चाहे वो सैलरी देने का मामला हो या फिर किसानों की मांगे पूरी नहीं की गई, इसको लेकर भी लगातार धरना प्रदर्शन पंजाब में चल रहा है। और अब ट्रक यूनियनों की बहाली की मांग को लेकर पंजाब ट्रक संचालकों की अनिश्चितकालीन हड़ताल भी लगातार पंजाब में जारी है और इसके चलते शंभू बॉर्डर को पूरी तरीके से ब्लॉक किया हुआ है। हालांकि सरकार के हस्तक्षेप के बाद एक तरफ का जो रास्ता है वो साफ कर दिया गया है, यानी एक तरफ का रास्ता खोल दिया गया है, लेकिन वहीं लगातार इन truck union की ये जो नाराजगी है, ये जो गुस्सा है, ये सरकार के खिलाफ देखने को मिल रहा है। आपको बता दें 2017 में truck union को भंग करने के राज्य सरकार के फैसले के खिलाफ पंजाब में ट्रक ऑपरेटर जो है वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर हैं और शुक्रवार को ट्रक यूनियनों ने शंभू में पंजाब हरियाणा बॉर्डर पर राष्ट्रीय राजमार्ग एक यानी एन एच वन को पूरी तरीके से ब्लॉक कर दिया था, जिससे स्थानीय लोगों को काफी असुविधा का सामना वहां करना पड़ा था। खासतौर पर राजधानी दिल्ली से पंजाब जाने वाले जो तमाम यात्री हैं उन्हें दरअसल परेशानी का सामना करना पड़ा और तमाम ऑपरेटर्स की इस अनिश्चितकालीन जो हड़ताल के चलते नतीजा ये हुआ कि यात्रियों को अपने जो गंतव्य है वहां तक पहुंचने में जाहिर तौर पर लंबे रास्तों का इस्तेमाल करना पड़ा और कई घंटों तक इस जाम में फंसना पड़ा। तो इस तरह से कहीं ना कहीं ये जो आंदोलन है ये दिल्ली की ओर से जो जाने वाला पंजाब यातायात है उसे प्रभावित कर रहा है। साथ ही पंजाब से जो लोग दिल्ली आ रहे हैं उन्हें लगातार प्रभावित कर रहा है। तो इस तरह से कहीं ना कहीं पंजाब में एक के बाद एक धरने प्रदर्शन का दौर देखने को मिल रहा है। हालांकि विरोध करने वाले ट्रक संचालकों ने जिस तरह से एन एच वन को ब्लॉक कर रखा था, उसके बाद एक तरफ का रास्ता साफ किया गया है। जब उन्हें मुख्यमंत्री कार्यालय से एक ऑफिशियल लेटर मिला जिसमें ये कहा गया था कि 4 जनवरी यानी आज प्रदर्शनकारियों और एक कैबिनेट उप समिति के बीच एक बैठक होगी। ये आश्वासन उन्हें दिया गया, जिसके बाद उन्होंने एक तरफ के रास्ते को जरूर जो है साफ कर दिया है, वहां आवाजाही शुरू हो गई है। तो पंजाब के मुख्यमंत्री bhagwant mann के साथ ट्रक ऑपरेटर की ये आज मीटिंग होनी है और इस बारे में एक लेटर उन्हें मिला था जिसके लिए वो राजी हुए। और तो आपको ये बता दें कि 4 जनवरी को यानी आज मुख्यमंत्री bhagwant mann के साथ इन तमाम जो ट्रक संचालक हैं उनकी मीटिंग होनी है। हालांकि जब उन्हें ये लेटर मिला तो उसके बाद उन्होंने दरअसल ये पूरा रास्ता जो ब्लॉक किया हुआ था उसे खोलने पर सहमति नहीं जताई, लेकिन जब आईजी पटियाला और साथ ही एसएसपी पटियाला सहित विधायक घनौर ने उनसे आग्रह किया बार बार, उसके बाद ऑपरेटर जो हैं, ट्रक ऑपरेटर, उन्होंने एक तरफ का रास्ता खोलने के लिए वो राजी हुए। लेकिन उसके बाद आज जो सरकार की ओर से, भगवंत मान सरकार की ओर से जो आश्वासन उन्हें दिया गया है कि दरअसल इन ट्रक ऑपरेटर्स के साथ उनकी मीटिंग होगी, तो ये देखना होगा कि क्या भगवंत मान जो हैं इनसे मुलाकात करते हैं या फिर नहीं। लेकिन फिलहाल इस तरह से पंजाब में कहीं ना कहीं एक के बाद एक इस तरह की तस्वीरें सामने आ रही है। और इससे पहले आपको बता दें, 23 दिसंबर को इन तमाम जो ट्रक संचालक हैं जो कि धरने पर बैठे हुए हैं, जो कि प्रदर्शन कर रहे हैं, इनके प्रतिनिधियों ने पंजाब के वित्त मंत्री harpal singh cheema के नेतृत्व में एक कैबिनेट उप समिति से मुलाकात की। हालांकि इसने प्रदर्शनकारियों और aam aadmi party की भगवंत मान सरकार के बीच गतिरोध पैदा कर दिया। तो इस तरह से कहीं ना कहीं जो इनकी मांग है कि 2017 में, यानी जब पंजाब में Congress पार्टी की सरकार थी, तब truck union को भंग करने का फैसला राज्य सरकार की ओर से लिया गया था, लेकिन उस फैसले के खिलाफ अब पंजाब में ये ट्रक ऑपरेटर जो हैं वो अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठे हैं और जाहिर तौर पर इसका हल निकालना अब भगवंत मान सरकार की जिम्मेदारी है। इस तरह से ट्रक जो संचालक हैं उन्हें कहीं ना कहीं इतने दिन से वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं और अब कहीं ना कहीं aam aadmi party और इन प्रदर्शनकारियों के बीच जो है गतिरोध बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसा कि हमने आपको बताया कि इनसे वादा किया गया है कि जो है भगवंत मान मुख्यमंत्री उनसे मुलाकात करेंगे, तो देखना होगा कि आज ये मुलाकात होती है या नहीं होती है। लेकिन लेकिन आपको ये बता दें कि इससे पहले जो बैठक truck union के साथ हुई है तमाम आला अधिकारियों की पंजाब सरकार के, उसमें अनुमान ये लगाया जा रहा है कि aam aadmi party की जो भगवंत मान सरकार है उसने 2017 में जो ट्रक यूनियनों की बहाली को भंग किया था उस पर चर्चा की होगी, जिसके बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह के नेतृत्व वाली सरकार ने पंजाब गुड्स कैरिज पेश किया था। कैरिज संचालकों को राज्य में कार्टेल या यूनियन बनाने से रोकना है, तो उस तरह से ये फैसला लिया गया था। लेकिन अब एक बार फिर तमाम जो ट्रक संचालक हैं, जो truck union है, उन्होंने सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और साफ तौर पर यह कहा जा रहा है कि 2017 में Congress पार्टी जब सत्ता में थी, जब जो फैसला लिया गया था, अब उस फैसले के खिलाफ वो एक बार फिर सड़कों पर उतर आए हैं और एक बार फिर truck union की बहाली की जाए ये मांग अब aam aadmi party सरकार से की जा रही है।
आपको ये बता दें कि aam aadmi party ने पंजाब विधानसभा चुनावों के दौरान truck union को पुनर्जीवित करने का वादा किया था। यानी ये जो धरना प्रदर्शन चल रहा है, ये ऐसे ही नहीं चल रहा है। arvind kejriwal पंजाब विधानसभा चुनाव जब लड़ रहे थे, तमाम वादे उन्होंने पंजाब की जनता से किए थे और उनमें से एक वादा ये था कि ट्रक यूनियनों को पुनर्जीवित किया जाएगा, यानी उन्हें बहाल किया जाएगा। ये वादा उन्होंने truck union से किया था और अपने चुनावी घोषणा पत्र में ये कहा था कि ट्रक यूनियनों में राजनेताओं का नियंत्रण समाप्त किया जाएगा। लेकिन पंजाब में सत्ता पर काबिज हुए कई महीने बीत चुके हैं, लेकिन अभी तक इन truck union को लेकर या ट्रक संचालकों को लेकर कोई फैसला भगवंत मान सरकार की ओर से नहीं लिया गया है। यही सबसे बड़ी नाराजगी है इन तमाम ट्रक संचालकों की, आ, क्योंकि इनका साफ तौर पर यह कहना है कि अगर arvind kejriwal ने ये वादा किया था कि 2017 में जो ट्रक यूनियनों को भंग किया गया है राज्य सरकार के द्वारा, उन्हें दरअसल बहाल किया जाए, ये वादा उनकी तरफ से किया गया था, तो इसे पूरा किया जाए। और कहीं ना कहीं इसी वादे को याद दिलाने की कोशिश अब इन तमाम truck union और ट्रक संचालकों की ओर से पंजाब में की जा रही है। यही वजह है कि शंभू बॉर्डर जो कि जो कि पंजाब और हरियाणा को जोड़ता है, जो कि दिल्ली से जो आवाजाही पंजाब होती है वो इसी बॉर्डर के रास्ते होती है, तो ऐसे में इसे पूरी तरीके से ब्लॉक किया हुआ है। तो कहीं ना कहीं पंजाब सरकार अब जवाबदेही उनकी इस पूरे मामले पर बनती है। क्या मुख्यमंत्री इन तमाम ट्रक संचालकों के साथ मीटिंग करेंगे, ये बड़ा सवाल है, आने वाले वक्त में देखना होगा। लेकिन फिलहाल ट्रक संचालकों की नाराजगी भगवंत मान सरकार पर कितनी भारी पड़ेगी ये भी आने वाले वक्त में देखना होगा, क्योंकि फिलहाल कहीं ना कहीं पंजाब से दिल्ली आने जाने वाले लोग खासी परेशानी में हैं और बड़े लंबे रास्ते तय कर कर उन्हें पंजाब पहुंचना पड़ रहा है। और ये कोई नई तस्वीर नहीं है, पंजाब से लगातार इस तरह की तस्वीर सामने आ रही है जब न सिर्फ ये ट्रक संचालक बल्कि इसके अलावा सरकारी कर्मचारी हो या फिर आशा वर्कर्स हो, इसके अलावा चाहे फिर पंजाब के किसान हो, जिनसे तमाम वादे arvind kejriwal ने चुनावों के वक्त किए थे, लेकिन पंजाब में aam aadmi party सत्ता पर काबिज होने के बाद ऐसा लगता है कि bhagwant mann जो कि मुख्यमंत्री बन चुके हैं या फिर aam aadmi party के राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal, वो तमाम वादे भूल चुके हैं जो उन्होंने पंजाब की जनता से किए थे। और यही वजह है कि अब पंजाब की जनता, ये तमाम लोग इस तरह से धरना प्रदर्शन करके सरकार को ये याद दिलाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर उन्होंने किन वादों पर मोहर लगाई थी जब वो चुनावी मैदान में उतरे थे। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।